नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel MPS coaching classes पर। हमने यूनिट फर्स्ट अभिवृद्धि एवं विकास कर लिया है, आज उसका हम प्रैक्टिस सेट करने जा रहे हैं। और जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं देने वाले स्टूडेंट्स हैं जो घर बैठे तैयारी कर रहे हैं और जिनको बिल्कुल ऑथेंटिक जो है पढ़ाया जाए और पूरा पढ़ाया जाए, तो वो अपनी इन वीडियोस में आपको मिलेगा। और जिन जिन विषयों की अभी फ़िलहाल तैयारी कराई जा रही है उनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, मैथ्स की, साइंस की, इंग्लिश, हिंदी, तो आप उन पे जाके प्लेलिस्ट पे देख सकते हैं। आई बटन में भी आपको मिल जाएंगे लिंक। तो इससे पहले वाली वीडियोस भी आप ज़रूर देखें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके कितने क्वेश्चंस जो हैं वो सही हो रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी वीडियो। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है? विकास अंतःक्रिया का फल है, विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, विकास एवं व्यक्तिगत प्रक्रिया है, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। तो हमें बताना है इसमें से सत्य कौन सा नहीं है। तो आपके पास पाँच सेकंड है, बताइए कि विकास के बारे में कौन सा जो कथन है वो सत्य नहीं है। तो अंतःक्रिया का फल तो है, विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी भी है, डेफिनेटली है, हम पढ़ के आए हैं कि विकास एक सिस्टमेटिकली होता है बच्चे का। विकास एक व्यक्तिगत, विकास व्यक्तिगत प्रक्रिया है, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। तो ये जो फोर्थ ऑप्शन है डी, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, ये जो ऑप्शन है ये सही नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। सेकंड, छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ कर देता है धर्म में, मानव शरीर में, यौन संबंधों में और विद्यालय में। छः से दस वर्ष का बालक किसमें रुचि लेना प्रारंभ करेगा? देखिए धर्म में तो नहीं करेगा, मानव शरीर में भी उसको कोई रुचि नहीं होगी, ना ही यौन संबंधों में, तो वो किसमें रुचि लेना प्रारंभ कर देता है? डी ऑप्शन होगा विद्यालय में। ठीक है जी। अब आगे देखेंगे, अनुवांशिकता को सामाजिक संरचना माना जाता है। प्राथमिक, गौण, गत्यात्मक, स्थिर। अनुवांशिकता को सामाजिक संरचना माना जाता है। कैसी सामाजिक संरचना है? प्राथमिक है, गौण है, गत्यात्मक है या स्थिर है?
तो इसका ऑप्शन होगा ये कैसी है? यह गौण है। कैसी है? गौण है। चौथा प्रश्न, दूसरे वर्ष के अंत तक, दूसरे वर्ष के अंत तक शिशु का शब्द भंडार हो जाता है। सौ शब्द, साठ शब्द, दस शब्द या पचास शब्द। दूसरे वर्ष के अंत तक कैसा हो जाता, कितना हो जाता है शब्द भंडार? सौ शब्द। कितना हो जाता है? सौ शब्द। संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन है। संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन है। किर्कपैट्रिक, वर्ले, वुडवर्थ या हरलॉक? किनका है संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है? वुडवर्थ का। आगे देखिए, शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? एक तो बच्चे को शर्म आने लग जाए, वो शर्माने लग जाता है, हम कहते हैं ना अरे ये तो शर्मा आ गया, और एक उसमें गर्व की भावना होने लग जाए, ऐसी कौन सी विकास की अवस्था में ऐसी दशा होती है बच्चे में? शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या वृद्धावस्था में? तो ऐसा कब महसूस करता है वो? सोचिए। बाल्यावस्था में। कब करता है? बाल्यावस्था में। निम्न में से कौन सा अर्थ आकार बढ़ने से है? अभिवृद्धि, विकास, परिपक्वता या उन्नयन? आकार बढ़ने से तो कौन सा है? अभिवृद्धि। नेक्स्ट देखेंगे, निकट दूर सिद्धांत में विकास किस प्रकार है? निकट दूर सिद्धांत में विकास किस प्रकार है? केंद्र में सिरों की ओर, ऊपर से नीचे की ओर, दोनों ओर बराबर या नीचे से ऊपर की ओर? तो इसका उत्तर होगा केंद्र में सिरों की ओर। ये निकट दूर सिद्धांत में है, ये हम अपनी वीडियो में करके आए हैं, ये प्रश्न भी डिटेल में पढ़ा था वहाँ पे हमने। नेक्स्ट देखिए, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? अभिभावक एवं अध्यापक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारण, वंशक्रम एवं वातावरण, इनमें से कोई नहीं।
किसका परिणाम है? वंशक्रम एवं वातावरण। देखिए, चैनल को सब्सक्राइब और ज़रूर कर लें, वीडियोस को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये जो प्रश्न है बहुत अच्छे प्रश्न हैं, पिछली प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए हैं और आने वाले समय में जब अपनी पेपर होगा तो उस समय हम जब सभी अपने यूनिट वाइज तैयारी कर चुके होंगे तो हमें जब प्रश्नों की ज़रूरत पड़ेगी तो यही प्रश्न हमारे काम आएंगे। तो आप वीडियो को पॉज करके देखें, अपने नोट्स ज़रूर बनाएं और अच्छे से पढ़ें। बिल्कुल भी इस समय को में डरे नहीं, इस समय का सदुपयोग ही करें और अपनी पढ़ाई की तरफ हमेशा की तरह जो मैं कहूँगी सजग रहें। तो इसका हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है विकास एवं वृद्धि के मनोविज्ञान सिद्धांतों पर, शिक्षण के समाजशील सिद्धांतों पर, शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रम सिद्धांतों पर, शिक्षण पद्धतियों के सिद्धांतों पर। बताइए इसका उत्तर क्या होगा? शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रम सिद्धांतों पर। निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित होती है शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रम सिद्धांतों पर। वुडवर्थ के अनुसार सीखना है। वुडवर्थ क्या कहते हैं? सीखना क्या होता है? व्यवहार में परिमार्जन, नवीन ज्ञान प्राप्त करना, व्यवहार में परिवर्तन या विकास का प्रक्रम। तो इसका उत्तर क्या होगा सोचिए। इसका उत्तर होगा विकास का प्रक्रम। क्या उत्तर होगा इसका? विकास का प्रक्रम। देखिए, प्रश्न को कभी भी कहीं भी हल करें आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में तो प्रश्न पूरा जरूर पढ़ें, एंड तक पढ़ें और चारों ऑप्शन जरूर पढ़ें। और चारों में सबसे पहले जो डिक्लाइन होते जाएं, जो आपके बाहर होते जाएं कि ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा, उसको पहले बाहर कर दें। और फिर जिनमें आपको दो में आपको हो कि हाँ ये होगा तो उन दोनों पे विचार करें। और जब शत प्रतिशत आपको लगे यही होगा तो उस पर फटाफट आंसर लगा दें, क्योंकि ज़्यादा हम अगर दो में सोचते हैं तो भी ख़राब होते हैं। और जिस प्रश्न में आपको पता ही हंड्रेड परसेंट होगा उसके भी आपने चारों ऑप्शन ज़रूर पढ़ने हैं। ठीक है, तो इसका जो उत्तर है वो विकास का प्रक्रम है। हाँ जी, बारहवां प्रश्न, एक बच्चा सदैव दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाता है, यह आदत कहलाती है। विचार संबंधी आदत, भावना संबंधी आदत, नाड़ी मंडल संबंधी आदत, नैतिक आदत। एक बच्चा सदैव दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखा रहा है तो उसकी यह आदत कौन सी आदत होगी? सोचिए।
यह आदत उसकी होगी। साफ समझ आ रहा है कि भावना संबंधी आदत होगी, है ना, कि वो बच्चा है दूसरों के प्रति सहानुभूति रखता है, उसको अच्छा लगता है, तो वो क्या कर रहा है, सहानुभूति प्रदर्शित कर रहा है अपनी। विचार संबंधी होगी नहीं, तो कौन सी होगी, भावना संबंधी आदत। सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है, सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है कौशल अर्जन, ज्ञान अर्जन, व्यवहार में परिमार्जन, व्यक्तिक समायोजन। क्या उत्तर होगा इसका? सीखने का कौशल अर्जन, ज्ञानार्जन, व्यवहार में परिमार्जन या व्यक्तिक समायोजन। देखिए कौशल अर्जन तो नहीं होगा, और ज्ञानार्जन बताइए होगा, ये भी नहीं होगा, और व्यक्तिक समायोजन भी नहीं होगा। तो अपना सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त जो उत्तर है वो है व्यवहार में परिमार्जन या व्यवहार में परिवर्तन। ये जो होता है कि सीखने का सर्वाधिक जो एक लाइन आ जाए, सीखना क्या है, व्यवहार में परिवर्तन। बहुत बार पूछा हुआ और मोस्ट इम्पोर्टेंट ही क्वेश्चन है, कई बार पूछ लिया जाता है। बालक का चिंतन किसके द्वारा प्रदर्शित नहीं होता? आत्मकेंद्रिता, सजीवतावाद, यथार्थवाद या व्यक्तिवाद। बालक का चिंतन किससे प्रदर्शित नहीं होता? हाँ जी, आत्मकेंद्रिता से होता है, होता है। सजीवता से होता है, होता है। यथार्थवाद से होता है, होता है। मगर उसका जो व्यवहार में परिवर्तन है वो किससे प्रदर्शित नहीं होता? व्यक्तिवाद से नहीं होता। अब हमने तीन ऑप्शंस को अलग कर लिया और चौथे को अपने बाहर निकाल लिया कि ये हमारा, और जो इस प्रश्न में नहीं के बारे में पूछा जाए उसको पहले ही कुला लगा लो कि ये नहीं पूछा है। कई बार क्या होता है पूछा नहीं होता और हम हाँ का उत्तर दे आते हैं, इस तरह से प्रश्न गलत हो जाते हैं। तो हमें प्रश्न करने भी इसमें ओ एम आर शीट वाले में आने चाहिए, ओ एम आर शीट भरनी किस तरह से है। पलायन की मूल प्रवृत्ति से निम्नलिखित में से कौन सा संवेग संबंधित है? पलायन की मूल प्रवृत्ति क्रोध, दुख, भय, आश्चर्य। क्या होता है पलायन में? ये तो बहुत सिंपल है। पलायन भाग जाना, तो इसमें क्या है? भय। बच्चे को क्या है? भय हो रहा है। किसी को भी हम पलायन कर गए उस जगह से, क्यों कर गए? क्रोध आ रहा है इसलिए तो नहीं। क्रोध होता है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा हम, हम तो क्यों कहें, हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने आ, किसी से भिड़ने की कई लोग कोशिश करते हैं। दुख होता है तो भी हम उस दुख में ही कई बार डूबे रहते हैं। और आश्चर्य होता है तो हम स्तब्ध हो जाते हैं, वहीं जड़ जड़ मूर्त खड़े रहते हैं। मगर जब हमें भय होता है तो हम वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, पलायन कर जाते हैं। तो पलायन की मूल प्रवृत्ति किससे संबंधित होती है? भय से।
सीखने की खेल विधि उपयोगी है। सोलह नंबर प्रश्न है अपना, सीखने की खेल विधि, खेल विधि की बात कर रहा है वो, किससे संबंधित होती है सीखने की खेल विधि? बाल्यावस्था के लिए, पूर्व बाल्यावस्था के लिए, युवावस्था के लिए या परिपक्वतावस्था के लिए? तो खेल विधि किसके लिए उपयुक्त होगी? पूर्व बाल्यावस्था के लिए। ये भी हमने डिटेल में पढ़ा था बाल्यावस्था जब किया था। बाल अपराध का पिता किसे कहा जाता है? बाल अपराध के पिता, बाल अध्ययन का पिता, सॉरी, बाल अध्ययन का पिता किसे कहा जाता है? स्टेनले हॉल, प्रियर, शियोन या वाटसन? तो बाल अध्ययन को बताने वाले कौन थे? बाल अध्ययन के ऊपर बा, बात करने वाले कौन थे? एक बाल अपराध पे भी बात करने वाले हैं और ये बाल अध्ययन की बात कर रहे हैं, इसलिए मुझे डाउट हो गया था कि वो प्रश्न बाद में रखा जाएगा जब हम संवेगों के बारे में पढ़ेंगे। तो सत्रह नंबर जो प्रश्न है वो हमारा बाल अध्ययन है। तो इसके जो बाल अध्ययन के पिता कहलाते हैं कौन? स्टेनले हॉल, ये आप याद रखिएगा। किशोरावस्था तनाव तूफान की अवस्था है कहने वाले स्टेनले हॉल बाल अध्ययन के पिता कहलाते हैं। छात्र का वह सोपान जबकि वह सर्वाधिक रूप से संवेगों से घिरा रहता है कौन सा होता है? बहुत ही इजी प्रश्न है, अभी मैंने बोला भी है कि किशोरावस्था तनाव तूफान की अवस्था है कहने वाले, तो कौन सा होगा इसमें उत्तर? किशोरावस्था। छात्र का वह सोपान जबकि वह सर्वाधिक रूप से संवेगों से घिरा रहता है तो वो होगी किशोरावस्था। कौन सा होगा? किशोरावस्था, जब वो संवेगों से घिरा रहता है। बालकों में व्यक्तिगत विभेद के मुख्य कारक हैं। व्यक्तिगत विभेद करने के मुख्य कारक क्या हैं? विद्यालयों की गुणवत्ता, माता-पिता की शिक्षा, शारीरिक भिन्नता या मानसिक गुण। बालकों में व्यक्तिगत विभेद के मुख्य कारण, क्या विद्यालय की गुणवत्ता इसमें काम करती है? नहीं। माता-पिता की शिक्षा? नहीं। शारीरिक भिन्नता? नहीं। तो इसका उत्तर मुख्य कारकों में कौन होगा? मानसिक गुण। हम उनके मानसिक गुणों से ही क्या है ये सोच बता पाएंगे कि उसमें ये व्यक्तिगत विभिन्नता है। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। उन्नीस का उत्तर है डी। किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, यह बात किसने कही थी? H E Jones, William James, Guilford Erikson. कौन थे ये कहने वाले कि किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है?
ये जब हमने किशोरावस्था वाला जो पार्ट किया था उसके अंदर ये वाली परिभाषा भी हम करके आए थे। इसको कहने वाले हैं, ट्वेंटी का आंसर है डी, एरिक्सन। कौन है कहने वाले? एरिक्सन। किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है। कौन सी अवस्था में भावनात्मक अस्थिरता व भावावेश अपेक्षाकृत अधिक देखा जा सकता है? कौन सी अवस्था में भावनात्मक अस्थिरता व भावावेश अपेक्षाकृत अधिक देखा जाता है? बचपन, पूर्व किशोरावस्था, पश्च किशोरावस्था या वयस्कता? ज़्यादा ही अपेक्षाकृत अधिक वो रहते हैं भावनात्मक रूप से, तो वो होती है पूर्व किशोरावस्था, जिसमें अस्थिरता व भावावेश अपेक्षाकृत अधिक देखा जाता है। इनमें से कौन सी विशेषता किशोरावस्था की अवधि की नहीं है? हम नहीं पे पहले ही गोला कर लेते हैं कि हमसे प्रश्न गलत होने के कोई चांस ही ना हो। तीव्र शारीरिक विकास एवं परिवर्तन, भावनात्मक प्रवृत्तियों का उच्च होना, विपरीत लिंग की ओर अधिक आकर्षण, स्पष्ट एवं स्थिर आत्म संप्रत्यय, आत्म प्रत्यय, आत्म संप्रत्यय भी कहते हैं इसको, सेल्फ कॉन्सेप्ट। स्पष्ट एवं स्थिर सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है उनके अंदर। क्या ऐसा होता है? विपरीत लिंग की ओर अधिक आकर्षण होता है, ये आप देखेंगे होता है, यानी हमें नहीं चुनना है। भावात्मक प्रवृत्तियों का उच्च होना, तीव्र शारीरिक विकास एवं परिवर्तन। अब हमने इसमें से चुनना है कौन सा नहीं होता है। तो इसमें आप देखेंगे तीव्र शारीरिक विकास एवं परिवर्तन होते हैं, भावात्मक प्रवृत्तियों का उच्च होना होता है, विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण होता है। तो बचा कौन सा हमारा? ऑप्शन डी, स्पष्ट एवं स्थिर, स्थिर आत्म संप्रत्यय। स्पष्ट एवं स्थिर आत्म संप्रत्यय उनके अंदर नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो हमेशा कभी क्या सोचता है और कभी क्या सोचता है, डे ड्रीमिंग भी आ जाती है उनमें। तो इसलिए ये वाला जो है स्पष्ट एवं स्थिर आत्म संप्रत्यय की उनमें नहीं होती, ये किशोरावस्था की अवधि की ये विशेषता नहीं है। 23 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किशोर के असामान्य व्यवहार का सबसे अधिक प्रभाव कौन सी संस्था पर पड़ता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से सुनना। किशोर के असामान्य व्यवहार का सबसे अधिक प्रभाव कौन सी संस्था पर पड़ता है? परिवार पर, समाज पर, या दोनों पर, या इनमें से कोई नहीं? देखिए ये प्रश्न आया हुआ है और जितना यह प्रश्न अपने को सरल लग रहा है ना, उतना सरल है नहीं। बहुत से लोगों का यह प्रश्न गलत हुआ था।
तो किशोर के असामान्य व्यवहार का सबसे अधिक प्रभाव किस पर पड़ता है? क्या होगा आपका उत्तर? तो इसका उत्तर होगा समाज पर, दोनों पर नहीं। मुझे पता है आप लोगों ने ज़्यादातर ने दोनों पर लगाया होगा कि किशोर का असामान्य जो व्यवहार कर रहा है वो वो परिवार पर भी असर डालेगा और समाज पर भी। पर उन्होंने पूछा सबसे अधिक प्रभाव कौन सी संस्था पर पड़ता है। प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, यही तो कला है इस पेपर को हल करने की और उसको कंपटीशन को क्रैक करने की और भीड़ में से आगे निकलने की। तो सबसे ज़्यादा असर समाज पर पड़ता है, इसका उत्तर ये है। ठीक है, ध्यान रखिएगा आप इसको, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये। परिपक्वता का संबंध है, परिपक्वता का संबंध है विकास से, बुद्धिलब्धि 110 से अधिक, सृजनात्मकता या रुचि। तो परिपक्वता का संबंध किससे है? विकास से। शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायुमंडल, स्मृति, अभिप्रेरणा, समायोजन। किससे है? कौन सा है शारीरिक विकास का क्षेत्र? स्नायुमंडल, स्नायुमंडल। तो उत्तर कौन सा हो जाएगा? शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायुमंडल। विकास में वृद्धि से तात्पर्य है ज्ञान में वृद्धि, संवेग में वृद्धि, वजन में वृद्धि, आकार, सोच, समझ, कौशलों में वृद्धि। 26 का उत्तर सोचिए, इसका उत्तर क्या है? आकार, सोच, समझ, कौशलों में वृद्धि। बाल विकास का सही क्रम बताना है आपको। प्रौढ़ावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था। बी ऑप्शन पूर्व किशोरावस्था, मध्य किशोरावस्था, उत्तर किशोरावस्था, या बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान से देखो, देखो जो ए वाला ऑप्शन है उसमें प्रौढ़ावस्था पहले दे रखी है और किशोरावस्था बाद में और बाल्यावस्था सबसे बाद में, सही क्रम पूछा उसने। बी ऑप्शन पूर्व किशोरावस्था, मध्य किशोरावस्था और उत्तर किशोरावस्था। सी ऑप्शन भी अपने देखते हैं, बाल्यावस्था दे रखी है, फिर किशोरावस्था दे रखी है और फिर प्रौढ़ावस्था दे रखी है। तो ऊपर वाला जो बी अपना ऑप्शन है, क्या इनमें से कोई आपको सही लग रहा है बताइए। तो 27 का सही आंसर है बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था। तो इसका उत्तर होगा सी, बिल्कुल सही है। पहले बालपन आता है, फिर किशोर आता है और फिर प्रौढ़ होता है। ठीक है जी।
अब हम करेंगे अट्ठाईसवां प्रश्न, विकास कैसा परिवर्तन है? विकास कैसा परिवर्तन है? गुणात्मक, रचनात्मक, गणनात्मक, नकारात्मक। तो विकास कैसा परिवर्तन है? गुणात्मक। मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है जो है ए ऑप्शन शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक, संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक और शारीरिक, मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक, और डी ऑप्शन शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक और सामाजिक। ध्यान से सोचिए इस प्रश्न पर और फिर हल करिए। मानव विकास के क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। मानव विकास के क्षेत्रों में किस किस को रखा जाता है? देखिए ये आध्यात्मिक को डी ऑप्शन में देखें तो आध्यात्मिक को नहीं रखा जाता, तो अपना डी ऑप्शन अपने आप ही बाहर निकल जाएगा। उसके बाद है मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक, तो डी ऑप्शन बाहर हो चुका है। और इसके बाद हम देखेंगे कि पहले किस किस क्षेत्र को रखेंगे, शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। तो अपना उत्तर इसका होगा ए। शारीरिक को देख, शारीरिक क्षेत्र होता है मानव विकास का, संज्ञानात्मक क्षेत्र होता है जो जीन पियाजे ने दिया, संवेगात्मक क्षेत्र होता है और सामाजिक क्षेत्र होता है, क्योंकि बी के अंदर भी आध्यात्मिक आ गया है। ठीक है जी। और अगर ए और सी में अपने देखें तो शारीरिक तो ऊपर ए वाले में है, मगर सी वाले में मनोवैज्ञानिक है, संज्ञानात्मक है और संवेगात्मक है और शारीरिक है, मगर सामाजिक नहीं है। तो मनोवैज्ञानिक जो होता है वो नहीं हम देखते मानव विकास के क्षेत्र में। मानव विकास के क्षेत्र में हम शारीरिक देखेंगे, फिर संज्ञानात्मक देखेंगे, फिर संवेग और फिर सामाजिक। इन प्रश्नों को इस प्रकार से हल करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण प्रकल्पना का परीक्षण करना, समस्या के प्रति जागरूकता, प्रकल्पना का निर्माण करना, प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना। इसमें क्या उत्तर होगा? प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना, ये इसका डी ऑप्शन है। और इसका उत्तर क्या होगा? क्या प्रकल्पना का परीक्षण करना इसका उत्तर हो सकता है? नहीं। क्या प्रकल्पना का निर्माण करना हो सकता है? नहीं। प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना नहीं। सबसे पहले तो हमें समस्या के प्रति जागरूक होना है। हमें ये तो पता चले ना समस्या के वैज्ञानिक पद्धति का, पहले तो ये पता चले कि समस्या है क्या, फिर ही तो हम उसके उसके प्रति कोई परीक्षण करेंगे या उसके प्रति कोई जानकारी इकट्ठा करेंगे, फिर हम कोई प्रकल्पना का निर्माण करेंगे कि इस समस्या को हम इस तरह से हल करें। तो इसका उत्तर हाँ याद रखिएगा आप, सबसे पहला चरण क्या होगा? समस्या के प्रति जागरूकता।
विकास शुरू होता है उत्तर बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवावस्था से या पूर्व बाल्यावस्था से? तो इसका उत्तर है प्रसव पूर्व अवस्था से विकास शुरू हो जाता है। बाल्यावस्था को शिक्षा शास्त्रियों ने क्या कहा? अकेली आयु, समूह की आयु, दोनों या इनमें से कोई नहीं। किसकी बात कर रहे हैं? बाल्यावस्था की। तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा? जो विद्वानों ने, शिक्षा शास्त्रियों ने कहा है वो है समूह की आयु, दोनों नहीं है, अकेली आयु ये नाम नहीं है, शिक्षा शास्त्रियों ने इसको समूह की आयु कहा है। लॉरेंस कोहलबर्ग विकास के क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं, संज्ञानात्मक, शारीरिक, नैतिक या गामक। तो क्या होगा इसका उत्तर? सी ऑप्शन, नैतिक। लॉरेंस कोहलबर्ग नैतिक विकास के क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं। थर्टी फोर, बिग्गे एवं हंट की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाले एक शब्द है परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। यह बात किसके लिए, कौन सी अवस्था के लिए कही गई है? शैशवावस्था के लिए, बाल्यावस्था के लिए, किशोरावस्था के लिए या प्रौढ़ावस्था के लिए? सोचिए, ये भी किशोरावस्था में मैंने करवाया था, तो इसका उत्तर किशोरावस्था होगा, मैंने उत्तर ही बोल दिया। तो जो बिग्गे व हंट हैं की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है परिवर्तन। वो कौन सी अवस्था के लिए है? किशोरावस्था के लिए। ये भी प्रश्न आया हुआ है। वृद्धि एवं विकास में क्या संबंध है? वृद्धि एवं विकास एक दूसरे के विरोधी हैं, एक दूसरे के समान हैं, एक दूसरे के पूरक हैं या उपयुक्त सभी। कौन सा ऑप्शन होगा इसका? चुनिए। हाँ जी, इसका उत्तर होगा वृद्धि एवं विकास में क्या संबंध है? ये एक दूसरे के पूरक हैं। ठीक है जी, विरोधी नहीं है, एक दूसरे के समान भी नहीं है। जब विरोधी नहीं है, एक दूसरे के समान नहीं है, तो ये उपयुक्त सभी तो हो ही नहीं सकता। इस तरह से आप ऑप्शन को हल करना सीखिए। तो एक दूसरे के क्या होते हैं ये वृद्धि एवं विकास एक दूसरे के पूरक। खिलौनों खिलौने की आयु कहा जाता है कौन सी अवस्था को? पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को या उपयुक्त सभी।
किसको कहा जाता है खिलौने की आयु? पूर्व बाल्यावस्था को। ठीक है जी, खिलौनों की आयु है पूर्व बाल्यावस्था। थर्टी सेवन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? दल समूह में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, खेलने की अवस्था। कौन सी अवस्था नहीं है पूर्व बाल्यावस्था की? तो पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता अनुकरण करता है पूर्व बाल्यावस्था में, प्रश्न करता है, मैंने आपको बताया था ना क्या, क्यों और कैसे। तो क्या तो वो करेगा क्या, हर बात में उसको कुछ भी दे दो, पेन दे दो, पेंसिल दे दो, कुछ भी दे दो, हाथ में चम्मच दे दो, कागज़ दे दो, उसका खिलौना दे दो, और भी कई उदाहरण जो आपके सामने आए सोच लो। तो वो क्या होंगे, वो सीधा ही पूछेगा क्या, और जब वो उससे बड़ा हो जाएगा, बाल्यावस्था के अंदर जाएगा, तो वो करेगा क्यों, प्रश्न वहाँ भी हो रहा है उसका क्यों, वहाँ क्या था और यहाँ पूछेगा क्यों बाल्यावस्था के अंदर। खेलने की अवस्था, खेलेगा तो भाई वो है, मगर दल समूह में रहने की अवस्था जो होती है वो पूर्व बाल्यावस्था की नहीं होती, वो उत्तर बाल्यावस्था की होती है। मगर अगर प्रश्न आ जाए बाल्यावस्था की विशेषता है तो हाँ जी बाल्यावस्था की विशेषता दल समूह की है, मगर जब पूर्व बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था में वो अपने से वो डिफ्रेंशिएट करने को पूछे तो ये अनुकरण, प्रश्न और खेलने की अवस्था तो उसकी है, मगर दल समूह की अवस्था जो है ना वो पूर्व बाल्यावस्था की नहीं है। तब बालक बहुत छोटा होता है, वो अपने आप में ही मस्त रहता है, अपने खिलौनों में रहता है और वो खेलता रहता है। ठीक है जी, तो इसका उत्तर हो जाएगा सैंतीस का ए, दल समूह में रहने की अवस्था पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। थर्टी एट नंबर, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है व्यक्ति के पूरे जीवन में, किशोरावस्था के दौरान, पूर्व बाल्यावस्था के दौरान या प्रौढ़ावस्था के दौरान। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण, सोचिए क्या बात कर रहा है वो, समाजीकरण की बात कर रहा है। प्रश्न को समझिए और क्या कर रहा है, गहन और जटिल। तो ये ऐसा कब होता है? व्यक्ति के पूरे जीवन में नहीं। बाल्यावस्था, शैशवावस्था की बात करें तो उसमें क्या समाजीकरण हो रहा है? नहीं। बाल्यावस्था में भी, पूर्व बाल्यावस्था में नहीं, और उत्तर बाल्यावस्था में तो वो विद्यालय जा रहा है, अभी उसकी छोटे-छोटे जो है संबंध बन रहे हैं बाहर की दुनिया से, तो पूर्व बाल्यावस्था के दौरान तो नहीं कह सकते, प्रौढ़ावस्था के दौरान नहीं, क्योंकि प्रौढ़ावस्था तक उसमें बहुत मैच्योरिटी आ जाती है, तो समाजीकरण अधिक गहन और जटिल तो नहीं हो सकता, और पूरा जीवन लेते हैं तो सारी अवस्थाएं आती हैं। तो इसका सटीक उत्तर होगा इस प्रश्न के हिसाब से किशोरावस्था के दौरान। डेफिनेटली किशोरावस्था के दौरान एक ही लाइन अपने अच्छे से याद रखें हमेशा स्टैनले होल साहब की, कि अत्यधिक तनाव तूफान की अवस्था है। ठीक है जी, तो इसका उत्तर हो जाएगा थर्टी एट का बी, किशोरावस्था के दौरान। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी नाइन, बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति जिस अवस्था में चाहता है वह अवस्था है। बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति जिस अवस्था में चाहता है वह अवस्था है किशोरावस्था, बाल्यावस्था, शैशवावस्था या प्रौढ़ावस्था। तो ये भी वही है, समाजीकरण जटिल, और जब वो अधिक संघर्षों से गुजरता है, बहुत ज़्यादा उसकी विरोध भरी भावना रहती है, तो वो कौन सी होती है? किशोरावस्था। इसका उत्तर होगा किशोरावस्था। फोर्टी नंबर प्रश्न, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं की आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है। भौतिक वस्तुओं के अंदर जो आवश्यक तत्व में परिवर्तन वो समझने लगता है, कौन से में बताइए? द्रव्यमान में, द्रव्यमान और संख्या में, संख्या में, द्रव्यमान संख्या व क्षेत्र में। बताइए इसका उत्तर, सोचिए। हाँ जी, उत्तर बाल्यावस्था की बात कर रहा है वो, भौतिक वस्तुओं के आवश्यक तत्व में। देखिए द्रव्यमान में भी वो कर लेता है, द्रव्यमान होता है भार, संख्या कितनी संख्याएं हैं, संख्या भी गिन लेता है, उसको गणित में अपने सिखाते ही गिन गिन के हैं, ये चार हैं, ये पाँच हैं, ये ये दस हैं, दस में से दो तू रख ले, कितनी बच गई, पत्थरों से, किसी भी चीज़ से, खिलौनों से, चॉकलेट से, टॉफ़ी से, तो उसको संख्याओं का भी ज्ञान होने लग जाता है। आप अगर दूसरी तीसरी कक्षा की जो किताबें देखेंगे तो उसमें छोटा बड़ा ऊंचा नीचा सब जो है सिखाया हुआ है गणित की किताब में, उनके जो टॉपिक हैं वो भी इसी नाम से हैं, तो क्षेत्र का भी ज्ञान उसे हो जाता है। तो ये जो तीनों है ना, द्रव्यमान, संख्या व क्षेत्र, ये इसका उत्तर है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, अपने फोर्टी क्वेश्चन ही करेंगे। आप ज़रूर बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं, आपका स्कोर फोर्टी आउट ऑफ कितना रहता है, और प्रश्न हल करते वक्त आपको कौन-कौन सी प्रॉब्लम आई है, प्रश्न समझ नहीं आया है, कई बार हमें ऑप्शन में प्रॉब्लम आती है, तो आप ज़रूर बताएं, क्योंकि अगर जब मैं नेक्स्ट वीडियो ऐसी प्रैक्टिस सेट की डालूं तो आपकी उन प्रॉब्लम्स को मैं सॉल्व कर पाऊँ। और आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए, डेफिनेटली वैकेंसी आएगी और आप सभी का चयन होगा ही होगा। तो आपकी उज्जवल भविष्य की कामनाओं सहित मैं आपसे इस वीडियो में इतना ही है। उसके लिए आपने मुझे इतनी देर सुना, इन प्रश्नों को देखा, उसके लिए thank you so much. Next video में आपसे फिर से मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को भी बताइए। Thank you so much.